तो हमिन आज देखब कि झारखंड के जे मॉडल सेट खोरठा के जारी भेल है ओकर solution देखब आज हमिन, जकर में कुल नब्बे नंबर कर सवाल है। ओकर में नब्बे नंबर कर सवालों कर आंसर लिखे के जरूरी है। तो पहिल क्वेश्चन है, विकल्प से सही उत्तर लिखा, जे दस नंबर के क्वेश्चन पूछल जा है। और ओकर में पहिल क्वेश्चन है, श्रीनिवास पानुरी कर लिखल पाठक की नाम लागे, यानी श्रीनिवास पानुरी जी कौन पाठ लिखल है? तो खोरठा साहित्यिक धरती लिखल है श्रीनिवास पानुरी जी, तो एकर आंसर भई जाए खोरठा साहित्यिक धरती। अगला क्वेश्चन देखब, मनपूरन गोस्वामी कर लिखल कविता है, यानी मनपूरन गोस्वामी कौन कविता कर रचना करल? तो भीमा कहानी कर रचना करल। अगला क्वेश्चन देखब, फूल पाठ केकर लिखल लागे? फूल पाठ शांति भारत, शांति भारत कर रचना लागे फूल पाठ, जे एकांकी लागे। अगला क्वेश्चन देखब, रईसका, रईसका कहानी के लिखल हत? रईसका कहानी लिखल हत बंसीलाल बंसी, जकर मृत्यु हाल में ही भेल है। अगला क्वेश्चन देखब, एगो चिट्ठी केकर रचना लागे? एगो चिट्ठी कर रचना करल हत डॉक्टर ए के झा, जे केकरा लिखल हत चिट्ठी? परितोष प्रजापति कर लिखल हल। अगला क्वेश्चन देखब, डॉक्टर ए के झा कर लिखल कविता की लागे, यानी डॉक्टर ए के झा कौन कविता कर रचना रचना करल हत? तो डॉक्टर ए के झा स्वागत कविता कर रचना करल हत। अगला क्वेश्चन देखब, शिवनाथ प्रमाणिक जी के लिखल कविता है। तो शिवनाथ प्रमाणिक जी के बावां हाथ कविता लिखल है, जकर में बावां हाथ के महत्व बतैला है। अगला क्वेश्चन देखब, डॉक्टर बी एन ओहदार कर लिखल कविता है। तो डॉक्टर बी एन ओहदार जाड़ कविता लिखल है, जकर में जाड़ से संबंधित जकर में जाड़ से संबंधित बतैला है कि छबक जाड़ कौआ लेल जा है। अगला क्वेश्चन देखब, ए मानुस कविता कर लिखल सॉरी ए मानुस कविता कर रचना के करल हत? तो ए मानुस कविता कर रचना दिनेश दिनमणि करल हत, जकर घर बोकारो बालीडीह लागे। अगला क्वेश्चन देखब, ढीठ कविता के लिखल हत? ढीठ कविता कर रचना सुकुमार करल हत, जकर पूरा नाम सुरेश कुमार विश्वकर्मा लागे और एकर उपनाम और एकर उपनाम विश्वकर्मा लागे। तो ई सही विकल्प के उत्तर हमिन एक पार्ट कर लेली है। आप दोसर क्वेश्चन देखब हमिन जे एक शब्द एक आंसर दियक है, अहो दस नंबर के पूछल जा है। तो पहल क्वेश्चन हमिन के है, संज्ञा कई गो भेद हवे है? संज्ञा कई गो भेद हवे? तो हमिन जान ही कि संज्ञा को पांच गो भेद है। अगला क्वेश्चन देखब, जात बोधक संज्ञा जात बोधक संज्ञा के एगो उदाहरण लिखा, यानी जात बोधक संज्ञा कर एक उदाहरण लिखे है। तो गाय, गाय एक जात बोधक संज्ञा के उदाहरण लागे। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, खोरठा में कई गो लिंग है वह, यानी खोरठा के व्याकरण में लिंग के कितना प्रकार है? तो खोरठा के व्याकरण में लिंग के चार प्रकार है। अगला क्वेश्चन देखा, चमार शब्द के स्त्रीलिंग रूप की है? तो चमार शब्द के स्त्रीलिंग रूप हो जाए चमारिन या फिर चमाइन। अगला क्वेश्चन देखा, मुर्गा का स्त्रीलिंग रूप लिखा। मुर्गा के स्त्रीलिंग रूप तो हम छवि से जान ही जकर हुए है मुर्गी। अगला क्वेश्चन देखा, बरद कर स्त्रीलिंग शब्द लिखा। तो बरद यानी गरु और गरु के स्त्रीलिंग होवे है गाय। अगला क्वेश्चन देखा, छगरी कर बहुवचन लिखा। तो छगरी, छगरी के बहुवचन भे जाए छगरियन। अगला क्वेश्चन देखा, गाछ कर बहुवचन शब्द बनवा। तो गाछ के बहुवचन की हो जाए? गाछ कर बहुवचन हो जाए गछुअन। अगला क्वेश्चन है, मछली कर बहुवचन शब्द लिखा। मछली के बहुवचन हो जाए मछरियन। तो ये लागन मॉडल सेट के पार्ट एक, पार्ट दूसर जल्दी हम पूरा करब। एकर खातिर पार्ट एक के अच्छा से तोहिन तैयारी करला।